तो कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। और इस वीडियो में मैं क्या बताने वाला हूं प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख सकते हैं pramey 6.1 मैं आपको बताने वाला हूं, यानी thels pramey। और प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि प्रश्नावली 6.2 को सॉल्व करने से पहले आपको ये pramey 6.1 यानी thels pramey सिद्ध करना आना चाहिए। और यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि ये जो क्वेश्चन होते हैं ना, दो टाइप से पूछे जाते हैं एग्जाम में। पहला टाइप ये है कि कह देगा कि thels pramey के कथन को लिख करके सिद्ध कीजिए, और दूसरा टाइप ये है कि इसका कथन लिख देगा, यानी स्टेटमेंट इसका दे देगा और कहेगा सिद्ध करने के लिए, ठीक है। तो अगर आपसे ये पूछा जाता है एग्जाम में कि thels pramey को लिख करके सिद्ध करें, तो आपको thels pramey का जो कथन है यानी स्टेटमेंट है ये आपको याद होना चाहिए। जब तक ये याद नहीं होगा तो आप कैसे सिद्ध करेंगे, तो जरूरी यह है कि याद कर लीजिएगा। और प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि त्रिभुज चैप्टर से पीछे जितने भी सारे चैप्टर हैं उन सभी को खत्म कर चुके हैं। लिंक जो है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दिया हूं, जा करके आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो आइए अब हम इसको पढ़ लेते हैं। कहता क्या है कि यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न-भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो ये अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती है। ये हमारा पास क्या है, कथन है यानी स्टेटमेंट है। तो प्यारे बच्चों हम सबसे पहले क्या कह-, करते हैं, कहता है कि यदि किसी त्रिभुज, तो हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, सबसे पहले एक त्रिभुज बना लेंगे। तो आइए हम एक त्रिभुज बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया प्यारे बच्चों, एक त्रिभुज बना लिया। चलो ये हमने त्रिभुज बना लिया। अब इसका क्या करेंगे, नामाकरण कर देंगे। तो आइए नामाकरण कर देते हैं। चलो मान लेते हैं इसको ए, इसको मान लेते हैं बी और इसको मान लेते हैं सी। तो ये हमारे पास ए बी सी हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। कहता है ना कि यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा, मान लो कि त्रिभुज की एक भुजा ये है, मान लो ये, और इस भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं, अन्य दो भुजा मतलब एक ये भुजा है और एक ये भुजा, बोले तो ए बी और ए सी, तो अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाती है। यानी इस बिंदु को, अ, यानी इस रेखा को और इस रेखा को भिन्न भिन्न बिंदु पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाती है। तो हम क्या करते हैं, एक रेखा खींचते हैं। किसके समांतर प्यारे बच्चों, तो इसके समांतर, यानी जो हमारे पास है बीसी के समांतर। तो आइए हम यहाँ से एक रेखा खींच लेते हैं। चलो हमने क्या किया, एक रेखा खींच लिया, ठीक है। अब रेखा खींच लिया जाए तो ये अन्य दो भुजाएं, मतलब ये ए बी भुजा और ए सी भुजा एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम इसका नामाकरण कर दें, सबसे पहले इसका नामाकरण कर दें कि इसको मान लेते हैं पी मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं क्यू। तो इसका मतलब ये हुआ, कहता है ना कि तो अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि ए पी बट्टे में पी बी अब बराबर में ए क्यू बट्टे में क्यू सी, ठीक है, ये हुआ इसका मतलब, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें हम करेंगे क्या, जो दिया है उसको लिखेंगे और जो सिद्ध करना है उसको हम लिखेंगे। तो हम इसमें क्या लिखते हैं, दिया है, क्या दिया है भाई आपको वो लिख लो। तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्यारे बच्चों दिया है, यहाँ पे लिखते हैं दिया है। क्या दिया है आपको, दिया है हमें क्या कि बीसी समांतर पी क्यू, यानी बीसी के समांतर हमने पी क्यू रेखा खींचा था वो, तो हम लिख लेते हैं बीसी समांतर यानी पैरेलल पी क्यू, तो हम यहाँ पे लिख दिए पी क्यू, ये हमको दिया है। सिद्ध क्या करना है, ए पी बट्टे में पी बी बराबर में ए क्यू बट्टे में क्यू सी, तो वो हमें सिद्ध करना है, उसे हम लिख लेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं क्या, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है प्यारे बच्चों वो हम लिख लेते हैं। हमें सिद्ध करना है ए पी, यहाँ पे लिखेंगे ए पी और बट्टे में क्या पी बी, तो हम यहाँ पे लिखते हैं पी बी और बराबर में ए क्यू बट्टे में क्यू सी, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ए क्यू और बट्टे में क्यू सी, ये हमें सिद्ध करना है। हमने यहाँ पे इसको लिख दिया। अब करेंगे क्या प्यारे बच्चों, इसमें हम रचना करेंगे। क्या करेंगे, रचना। तो आइए हम रचना करते हैं। कैसे रचना करेंगे, हम क्या करेंगे कि P से ए क्यू पर लंब डालेंगे। तो आइए हम क्या करते हैं भाई, यहाँ पे एक लंब डालते हैं, चलो डाल देते हैं। P से, P से हम डाल, ला, डालते हैं प्यारे बच्चों लंब, P से लंब डाल दिए ए क्यू पर और इसका नाम रख देते हैं। क्या नाम रख दे यहाँ पे, चलो इसका हम नाम रख देते हैं P है ना, तो इसका नाम रख देते हैं, चलो आर रख दे नाम, चलो हम आर नाम रख देते हैं, ठीक है। यानी पी आर लंब डाला ए क्यू पर, ठीक है। तो जैसे जैसे रचना कर रहे हैं वैसे वैसे रचना का पद जो है ना यहाँ पे हम लिखते चलते हैं। तो हमने रचना किया, क्या रचना, रचना के पद हम लिख रहे हैं। हमने क्या किया कि पी आर लंब डाल दिया ए क्यू पर, तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्यारे बच्चों पी आर जो है ना वो लंब डाला किस पे, तो आ, किस पे, ए क्यू पे। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए क्यू, हमने ए क्यू पे लंब डाला। तो लंब डालने का मतलब इस तरीके से आप इसको लिखेंगे, ये हमारे पास क्या हो गया, लंब डाला गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, फिर से एक लंब डालेंगे किस पे, तो अब लंब डालते हैं प्यारे बच्चों क्यू से, क्यू से लंब डालते हैं ए पी पे, ए पी पे। तो आइए लंब डालते हैं, कैसे डालेंगे प्यारे बच्चों वो यहाँ पे देख लो। यहाँ पे हमने क्या किया, लंब डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लंब डाला क्यू से, तो इसका नाम रख देते हैं, इसका नाम रख देते हैं एस, ठीक है। हमने नाम रख दिया एस, यानी क्यू एस लंब डाला किस पर प्यारे बच्चों, ए पी पे। तो वो हम लिख देते हैं यहाँ पे लिख देते हैं क्यू एस ना, क्यू एस लिख देते हैं। तो क्यू एस लंब डाला किस पे प्यारे बच्चों, तो वो ए पी पे डाला, तो हम यहाँ पे लिख देंगे ए पी।
क्यू एस कह लो या एस क्यू कह लो, कोई दिक्कत नहीं है, हमने डाल दिया लंब, ये रचना हो गया। उसके बाद हमने क्या किया प्यारे बच्चों, अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, मिलाते हैं कोई चीज़ को। क्या मिलाते हैं, चलिए मिला देते हैं। यहाँ से मिलाएंगे क्या प्यारे बच्चों, बी से क्यू को मिलाते हैं। तो यहाँ पे हमने मिला दिया बी से क्यू को, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, फिर से फिर से क्या करेंगे, पी से सी को मिला देंगे। तो आइए हम पी से क्या करते हैं, सी को मिला देते हैं। हमने यहाँ पे क्या किया, मिला दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। इसमें कलर वलर करने का अच्छा देता है कलर ना, तो इसका भी कलर करिए दिए हैं, इसका भी कलरे कर देते हैं, थोड़ा सा रेड में कर देते हैं, ये लो, आ, इसका भी रेड में कर देते हैं, है ना, लो इसका भी रेड में कर देते हैं और इसका भी रेड कर, जो मतलब रचना की है उसको हम क्या करते हैं, रेड कलर से हम दर्शा दिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों। तो ये हमारे पास क्या था, यहाँ पे एक लंब डाला गया था, ठीक है, हमने लंब डाल दिया, कोई दिक्कत रे भाई यहाँ तक समझ में आई ना, समझ में आ गया होगा। अब समझ में आई तो अब करेंगे क्या प्यारे बच्चों, अब यहाँ से कुछ नहीं करना है, आपको क्या करना है, सबसे पहले त्रिभुज ए पी क्यू में चलना है, यानी त्रिभुज ए पी क्यू का क्षेत्रफल निकालना है। उसके बाद फिर नीचे वाले में हम चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम क्या करते हैं, त्रिभुज ए पी क्यू का क्षेत्रफल निकालते हैं, ठीक है, वो हम देख लेते हैं। तो इसको हम क्या करें, साइड में थोड़ा सा रख दें, हाँ रख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आ, इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको ऐसे कर लेते हैं, छोटा कर लेते हैं, क्या करते हैं, छोटा कर लेते हैं इस तरीके से। तू भाई साइड में आ जा, इधर दिख रहा है ना, ये दिखेगा ना, हाँ चलो दिख जाएगा, चलो ये हमने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ से यहाँ से हम त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। किस त्रिभुज का, तो त्रिभुज ए पी क्यू का। तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, ए आर क्या लिखेंगे, A P Q, A P Q. इसका मतलब ये हुआ कि त्रिभुज ए पी क्यू का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज ए पी क्यू का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है प्यारे बच्चों, तो एक बट्टा दो आधार गुने ऊंचाई, हम वो लगा देंगे। तो एक बट्टा दो आधार गुने ऊंचाई हम लगाते हैं, हम लिखेंगे क्या, एक बट्टा में दो और आधार गुने ऊंचाई। तो हम यहाँ पे लिखते हैं आधार, है ना, और गुने में क्या लिखेंगे, ऊंचाई। हमने ऊंचाई लिख दिया। अब यहाँ पे हम फिल करेंगे, क्या फिल करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले एरिया ए पी क्यू, इसका हम क्षेत्रफल ज्ञात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो गुने में आधार क्या है हमारे पास, तो ए पी क्यू में, इसमें याद रखना हम क्या करते हैं, अभी हम आधार इसको मान लेते हैं, ए पी को मान लेते हैं। क्या करते हैं, ए पी को हमने क्या किया, आधार मान लिया। किसको माना प्यारे बच्चों, आधार, ए पी को मान लिया आधार। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए पी। जब ए पी को आधार मान लिया तो ऊंचाई कौन हो गया प्यारे बच्चों, तो देख लो ए पी पे लंब कौन है, वही ऊंचाई हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लो प्यारे बच्चों, लंब जो हमारे पास है वो यहाँ से ये वाला है क्यू एस। क्यू एस क्या है, लंब है या एस क्यू कह सकते हैं। तो क्यू एस हमारे पास लंब है, जो लंब है वही हमारे पास ऊंचाई हो जाएगा। तो इसको हम रख देते हैं क्यू एस, हमने क्यू एस लंब डाल दिया। तो ये हमारे पास आ गया प्यारे बच्चों। अब इसको हम क्या करेंगे, समीकरण एक मान लेंगे। क्या करेंगे, समीकरण एक मान लेंगे। हमने समीकरण एक मान लिया। अब यहाँ पे हो गया प्यारे बच्चों ऊपर वाले में।
अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब नीचे वाले त्रिभुज में चलेंगे। त्रिभुज किसमें, पी क्यू बी में चलेंगे। तो आइए त्रिभुज पी क्यू बी में चलते हैं। तो ले लेते हैं त्रिभुज पी क्यू बी। ये हमारे पास पी क्यू बी कहाँ से कहाँ तक, ये वाला हमारे पास क्या है, त्रिभुज पी क्यू बी है, ये वाला। तो त्रिभुज पी क्यू बी में चलेंगे प्यारे बच्चों। तो हम यहाँ पे लिखते क्या, इसको थोड़ा सा साइड कर देते हैं इस साइड, है ना, थोड़ा सा इस साइड कर देते हैं ताकि जगह बच जाए, है ना। देखो ये सब एडजस्ट कर रहे हैं, नहीं तो फिर बाद में कहीं होगा दिक्कत हो जाएगा, इसलिए। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, अब चलते हैं दूसरे में। क्या करेंगे यहाँ पे, करेंगे क्या, आप त्रिभुज पी क्यू एस का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो हम लिखते हैं एरिया किसका, तो त्रिभुज P Q, P Q B है, पी क्यू बी है, एस नहीं, पी क्यू बी का क्षेत्रफल, है ना। तो प्यारे बच्चों त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, वही एक बट्टा दो गुने में आधार, है ना, आधार और गुने में ऊंचाई। देखना ध्यान से, ये हमारे पास आ गया प्यारे बच्चों। अब यहाँ से करेंगे क्या, यहाँ से क्या करना है, कुछ नहीं करना, देखते जाओ। अब ये पी क्यू बी में हम चले हैं ना, तो इसमें हम क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, एक बट्टा दो तो एक बट्टा दो हम लिखेंगे और गुने में आधार क्या हमारे पास, तो इसमें आधार क्या है, पी बी आधार है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे पी बी, तो पी बी आधार हो गया, गुने में ऊंचाई क्या हो गया, तो पी बी आधार है, तो आप कहेंगे सर ऊंचाई पी क्यू को मान ना लीजिए, नहीं, बहुत गड़बड़ हो जाएगा, पी क्यू को नहीं मान लेंगे। इसमें ऊंचाई हमारे पास क्या है, यही जो लंब यहाँ पे वही ऊंचाई है, यहाँ पे तो लंब नहीं पड़ा हुआ है इसलिए इसको हम ऊंचाई नहीं मान सकते हैं। ऊंचाई हमारे पास ये वाला है एस क्यू, तो हम यहाँ पे लिखेंगे एस क्यू या फिर क्यू एस कह सकते हैं, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं क्यू एस, ठीक है, हमने क्यू एस लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। इसको मान लेंगे समीकरण दो, हम इसको मान लेंगे समीकरण दो, हमने समीकरण दो मान लिया। अब यहाँ से क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ से हम क्या करेंगे, समीकरण एक और दो जो देख रहे हैं ना, तो समीकरण एक और दो को भाग देने पर, यानी भाग देना मतलब बट्टा लगाने पर, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं डायरेक्ट समीकरण एक एवं दो से। क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, समीकरण एक एवं एवं समीकरण दो से, तो यहाँ पे लिखते हैं समीकरण दो से, समीकरण दो से हमने लिख दिया। अब यहाँ पे समीकरण एक एवं दो से, तो समीकरण एक की वैल्यू ये है, समीकरण एक हमारे पास क्या है, यानी एरिया, एरिया त्रिभुज ए पी क्यू है ना, ए पी क्यू हमने लिख दिया और उसके बाद ये मैंने कर दिया और बट्टा लगाएं क्योंकि भाग देना है। अब ये हमारे पास एरिया त्रिभुज क्या है हमारे पास, पी क्यू बी है ना, ये हमने कर दिया और बराबर में प्यारे बच्चों अब क्या करेंगे, समीकरण एक का वैल्यू क्या है हमारे पास वो हम लिख देंगे, तो वो हम लिख दे क्या, चलो लिख देते हैं, क्या है एक बट्टा दो, एक बट्टा में दो और गुने में क्या है हमारे पास ए पी है और गुने में क्या है हमारे पास फिर क्यू एस है, ए पी के बाद क्यू एस है ना, तो हम लिखेंगे क्यू एस हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे, बटा लगाएंगे। अब बट्टा लगाने के बाद क्या करेंगे प्यारे बच्चों, समीकरण दो देख लो, तो समीकरण दो का ये हमारे पास क्या है, आराम से देखो एक बट्टा दो है तो एक बट्टा दो और गुने में पी बी है ना, तो हमारे पास क्या लिखेंगे पी बी और गुने में क्या है, क्यू एस है, तो क्यू एस लिखेंगे। अब यहाँ पे बिरयानी काट दो, बिरयानी चलो बनाते हैं। ये चेला से चेला कट जाएगा, ये चेला से चेला कट जाएगा क्यू एस से, तो बचा क्या हमारे पास, हमारे पास बचा एरिया, है ना, ए पी क्यू। इसका मतलब ये हुआ है त्रिभुज ए पी क्यू का क्षेत्रफल और बट्टे में एरिया पी क्यू बी, है ना, बराबर क्या बचा, तो बस वही हमारे पास ए पी बट्टे में पी बी, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए पी और बट्टे में प्यारे बच्चों पी बी, ये हमारे पास आ गया। अब इसको हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे इसको समीकरण एक या कुछ भी मान सकते हैं ना, तो इसको हम मान लेते हैं प्यारे बच्चों समीकरण क्या मान ले, इसको मान लेते हैं समीकरण, समीकरण एक्स मान लेते हैं। चलो समीकरण ये एक्स है, ठीक है, हमने यहाँ पे मान लिया, इसकी हमें सहायता मिलेगी यानी आगे जरूरत पड़ेगी। तो प्यारे बच्चों हमने अभी तक काम किस किस का किया वो मैं आपको बता देता हूँ। हमने काम किया प्यारे बच्चों एक इसका, है ना, ओके, और इसका यहाँ से आप देख सकते हो इन सभी का काम किया, फिर इसका काम किया और इसका काम किया, है ना, इन दोनों का काम कर लिया। अब जे, जैसे इधर का काम किया अब वैसे भी उधर का काम करेंगे। तो हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, आगे वाले पेज पे हम चल रहे हैं, इसका आप चाहो तो स्क्रीनशॉट मार सकते हो। हम आगे हम क्या करते हैं, एक त्रिभुज बनाते हैं पुनः, ठीक है, तो फटाक से क्या करते बना लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए फटाक से। तो ये हमने क्या किया, एक त्रिभुज बना लिया, है ना। अब क्या करते हैं, इसका नामाकरण कर देते हैं। तो चलो हम इसका नामाकरण कर देते हैं। इसमें क्या करते हैं, इसको रख देते हैं नाम इसका ए, है ना, और इसका बी था नाम और इसका नाम सी था। और हमने क्या किया था प्यारे बच्चों, यहाँ से एक समांतर रेखा खींचा था जिसका नाम क्या था प्यारे बच्चों, पी क्यू नाम था, है ना। तो हम यहाँ पे रख देते हैं पी और इधर रखा क्यू। अब उसके बाद हमने क्या किया था, पी, पी से एक सम, पैरेलल, मतलब पी से एक लंब डाला था ए क्यू पे, जिसका नाम क्या था, आर था ना। तो यानी पी आर लंब डाला था हमने किस पे, ए क्यू पे। और दूसरा उसके बाद इस पर एक लंब डाला था क्यू से, इसका नाम था एस, यानी क्यू एस लंब डाला था ए पी पे, यही ना। उसके बाद हमने क्या किया था प्यारे बच्चों, बी से मिलाया था क्यू को, है ना, और पी से मिलाया था सी को, यही ना किया था। ये हमारे पास चित्र हो गया प्यारे बच्चों। अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा साइड में रख देते हैं, साइड में रख देते हैं ना। तो आ जाओ इधर साइड में दिख रहा है ना, यहाँ पे दिखेगा। चलो हमने साइड में रख दिया। अब काम करते हैं। हमने तो देखा प्यारे बच्चों, अब किस त्रिभुज का काम करेंगे, इस साइड वाले त्रिभुज का। हम सबसे पहले क्या करेंगे, त्रिभुज ए पी क्यू में चलेंगे। तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्यारे बच्चों एरिया, एरिया है ना, त्रिभुज किससे, ए पी क्यू में, ए पी क्यू है ना का क्षेत्रफल। तो प्यारे बच्चों इस साइड का हमने काम कर लिया, यानी एक बार क्या किया, एपी को, एपी जो देख रहे हैं इसको आधार मान करके हमने काम कर लिया। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ए क्यू को आधार मान करके चलेंगे, ए क्यू को, यहाँ पे लंब है इस बात को जानना, तो ए क्यू को आधार मान के चलेंगे क्योंकि ये भी तो हमारे पास ए पी क्यू ही त्रिभुज में है, इसलिए तो हमने यहाँ पे कर दिया। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो और आधार गुने ऊंचाई होता है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया आधार गुने में ऊंचाई, तो हमने यहाँ पे ऊंचाई लिख दिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक बटा में दो और गुने में आधार हमने माना किसको, इस बार ए क्यू को माना, तो हम लिखेंगे ए क्यू, है ना, और गुने में ऊंचाई किसको मानेंगे, तो देख लेना इस पर लंब कौन है, तो इस पर लंब है पी आर लंब है, है ना, पी आर लंब है, यही ना हमारे पास ऊंचाई हो जाएगा, तो हमारे पास पी आर हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे पी और आर, हमने कर दिया। इसको मान लेंगे समीकरण दो मान लेते, तीन मान लेते हैं, क्योंकि दो, एक और दो तो उधर मानिए लिए थे हमने, एक यहाँ पे माने थे और दो, दो यहाँ पे माने थे, तो अब हम क्या करेंगे तीन मान लिए, ठीक है, इसमें तो ये काम हो गया। अब फिर हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ऊपर क्या हो गया, अब हम चलेंगे किस त्रिभुज में, तो त्रिभुज चलेंगे यहाँ पे देख सकते हो प्यारे बच्चों पी क्यू सी में चलेंगे, किसमें, पी क्यू सी में चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो अब हम चलते हैं प्यारे बच्चों, इसमें क्या दिक्कत है, हम लिखेंगे यहाँ पे एरिया, एरिया त्रिभुज हमारे पास ए, ए पी नहीं है, पी क्यू सी है, तो हम लिखेंगे पी क्यू सी, है ना। आइए लिखते हैं पी क्यू सी, है ना, पी क्यू सी में। अब पी क्यू सी में चल रहे हैं तो प्यारे बच्चों इसमें आधार कौन हो जाएगा, आधार हम चलेंगे अब मान करके किसको, आधार ले चलेंगे, इसको मानेंगे, इसको, ये हमारे पास देख रहे हैं क्यू सी को मानेंगे, तो एक बट्टा दो लिखेंगे पहले, एक बट्टा दो और आधार गुने ऊंचाई होता है, आधार हमारे पास क्या है, क्यू सी है, तो हम लिखेंगे क्या, क्यू सी, हमने क्यू सी लिख दिया और गुने में हमारे पास देखो आधार हो गया, लंब कौन होगा प्यारे बच्चों, तो आप कहेंगे क्या इस त्रिभुज में लंब पी क्यू होगा, नहीं प्यारे बच्चों पी क्यू लंब नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे भाई समकोण नहीं पड़ा हुआ है, यहाँ पे पड़ा हुआ है, तो ये हमारे पास लंब हो जाएगा यानी ऊंचाई हो जाएगा, बोले तो पी आर कह सकते हो। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, पी आर भर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। इसको हम मान लेंगे क्या, अच्छा ऐसा करते हैं, हाँ तो रहने देते हैं इसको समीकरण तीन या चार, नहीं तो तीन नहीं मानते, चार इसको बाद में मानेंगे प्यारे बच्चों। यहाँ पे एक चीज लॉजिक समझना क्या है, कक्षा नाइन्थ में हमने पढ़ा था। देखो प्यारे बच्चों, एक ही आधार पर कोई भी, यानी एक ही आधार पर बने त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है प्यारे बच्चों। तो हम यहाँ पे एक चीज आपको समझा देते हैं, एक ही आधार पर, जैसे कि ये आधार है हमारे पास, है ना, बीसी आधार है, और इसी आधार पर कौन-कौन त्रिभुज बना है प्यारे बच्चों वो देख लो। एक ही आधार पर त्रिभुज बना हुआ है प्यारे बच्चों, एक हमारे पास पी बी क्यू, एक ये त्रिभुज बना है और दूसरा ये त्रिभुज बना है पी, पी क्यू सी बना हुआ है, ठीक है। कौन कौन त्रिभुज बना है प्यारे बच्चों, पी क्यू बी और उसके बाद पी क्यू सी बना हुआ है, ठीक है। ये दोनों त्रिभुज बना हुआ है एक ही आधार पे। तो हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे चलेंगे क्या, जब एक ही आधार पे बना है तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं ना, क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं चूंकि समान आधार है, स समान आधार है ना, आधार है, आधार पर बनने वाली, समान आधार पर बनने वाली, बनने वाले, बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? क्षेत्रफल बराबर होता है। आपस में क्या होता है? बराबर होता है, होता है। जब बराबर होता है तो इसलिए हम क्या कह सकते हैं, इसलिए हम क्या कहेंगे प्यारे बच्चों, ये त्रिभुज पी क्यू बी का क्षेत्रफल बराबर होगा किसके? पी क्यू सी के, है ना। त्रिभुज पी क्यू बी का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा? पी क्यू सी के। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, इसलिए त्रिभुज पी बी क्यू का, पी बी क्यू कह सकते हो या पी क्यू बी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। पी बी क्यू का क्षेत्रफल जो होगा, यानी एरिया ऐसे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पी क्यू बी का क्षेत्रफल बराबर होगा किसके? तो पी क्यू सी के। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं पी एरिया लिख दो तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा, एरिया पी क्यू सी के। कोई दिक्कत? हमने लिख दिया, दोनों बराबर हो जाएगा क्योंकि एक ही आधार पे बना हुआ है। इस दृष्टि से क्या हुआ प्यारे बच्चों, इस दृष्टि से हमने क्या निष्कर्ष निकाला, हमने ये निष्कर्ष निकाला कि ये जो हमारे पास एरिया पी क्यू सी है, तो पी क्यू सी के जगह पे हम आसानी से ये वाला रख सकते हैं पी क्यू बी। क्यों रख सकते हैं? बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे दोनों बराबर है ना, इसलिए हम बिल्कुल रख सकते हैं। तो एरिया पी क्यू सी के जगह पे हम एरिया पी क्यू बी रख देते हैं। तो आइए हम रख देते हैं एरिया पी क्यू सी रख देते हैं, ठीक है। पी क्यू सी के जगह पे पी क्यू बी ना रखेंगे, पी क्यू बी रख देते हैं, ठीक है। पी क्यू बी कह लो या पी बी क्यू कह लो, एक ही बात है। तो हम रख देते हैं पी बी क्यू, है ना, दोनों आगे पीछे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, ये हमारे पास आ जाएगा, ये इसके जगह पे ये रख दिया, ये हमारे पास आ गया एक बटा में दो गुने में क्यू सी और गुने में पी आर, ये हमारे पास आ गया। इसको मान लेंगे समीकरण चार, तो हमने चार मान लिया। अब चार मानने के बाद हम करेंगे क्या प्यारे बच्चों, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम ये लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि समीकरण तीन व चार से दोनों में भाग देना पड़ेगा, ठीक है, भाग देने से, ठीक है। तो समीकरण तीन और चार में भाग देने से, तो ये ऐसे लिख लो पहले, समीकरण तीन व चार में क्या देंगे प्यारे बच्चों, तो समीकरण तीन पहले लिख लो, क्या एरिया, क्या हमारे पास प्यारे बच्चों दिया गया हमारे पास क्या एरिया, एरिया त्रिभुज क्या है, A P, A P Q है, तो ए पी क्यू, ओके हमने कर दिया। और बराबर में क्या लिखेंगे, ए आ, मान जो हमने निकाला यही ना है ए पी क्यू का, एक बट्टा में दो गुने में क्यू सी और गुने में पी आर, यही तो मान निकाला। और याद रखना, अच्छा यहाँ तो डायरेक्ट ऐसे करो नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा, हो सकता है, है ना। बट्टा पहले रख लो, उसके बाद बीच में रखना, तो ये आ गया। अब दूसरा हमारे पास ये चौथा ये है, एरिया पी बी क्यू हमने ये कर दिया। और बराबर में क्या आप करेंगे, मान रखेंगे इसका क्या है, एक बट्टा में दो गुने में क्यू सी और गुने में पी आर, ओके, और बट्टा में क्या करेंगे, बस ये है एक बट्टा में दो गुने में क्यू सी, अरे पी आर पी आर लगता कुछ गड़बड़ रख दी है, क्यू सी है ना, ये पी आर है, तो ये मान तो रखे थे ये। अच्छा अच्छा देखो प्यारे बच्चों, बिग मिस्टेक, यही हमने ले लिया था, तीन ये वाला है ना, तो हम ये क्यों ले रहा था, ये तो बड़ा भारी मिस्टेक हो जाता, ये तो आ, पता चलता कि दिमागवा का बत्ती गोल हो गया। A P Q, A P Q का मान ये है एक बट्टा दो गुने में ए क्यू है, ए क्यू और गुने में पी आर है, तो हम लिखेंगे पी आर, हमने लिख दिया। और नीचे बस चौथा में क्या है हमारे पास, एक बट्टा में दो गुने में क्यू सी है और गुने में क्या है, पी आर है, तो हम लिखेंगे पी आर, हमने कर दिया। अब कटने वाला है जो काटो, क्या कटने वाला है, एक बटा दो से एक बटा दो कट गया, पी आर से पी आर कट गया, तो हमारे पास क्या आया प्यारे बच्चों, हमारे पास यह आया कि एरिया क्या निकालेंगे, एरिया हमारे पास क्या A P Q, A P Q का क्षेत्रफल बट्टे में हमारे पास क्या एरिया लिखेंगे, एरिया बस वही पी बी क्यू, यही तो है। और निकला क्या प्यारे बच्चों दोनों का, इन दोनों का मान निकला हमारे पास क्यू ए क्यू बट्टे में क्यू सी, तो हम लिख देते हैं ए क्यू है ना बट्टे में क्यू सी, तो हमने यहाँ पे लिख दिया क्यू सी, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब इसको मान लेंगे समीकरण क्या प्यारे बच्चों, इसको थोड़ा सा हम छोटा करें क्या, चलो छोटा करते हैं यहाँ से, है ना, इस तरीके से छोटा तो करिए सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। लो भाई हमने कर दिया इसको इस तरीके से, उतार लोगे ना, हाँ भाई नोट कर लोगे। तो अब देखो प्यारे बच्चों, हमने इसको मान लिया क्या, समीकरण क्या मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं समीकरण y मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं y। अब समीकरण x जो माने थे और समीकरण y, इनको तुलना कर देंगे, हमारा आंसर निकल जाएगा। तो समीकरण x हमारे पास ये है, देखो एरिया त्रिभुज APQ ये भी है और एरिया त्रिभुज PQB, तो उसमें भी हमारे पास यही सेम होगा। देखो यहाँ पे है ना एरिया त्रिभुज APQ और इधर क्या है PBQ या P PQB, दोनों एक ही बात है प्यारे बच्चों, ठीक है। देख लो दोनों जगह सेम है ना, नीचे भी PQB और इधर भी क्या है हमारे पास PQB है कि नहीं, पी बी क्यू कह लो या क्यू बी पी क्यू कह लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं क्या, समीकरण x हमारे पास ये है और समीकरण हमारे पास y है, तो समीकरण x और y की तुलना करने पर लिखेंगे, हम लिखेंगे क्या, समीकरण, समीकरण x एवं एवं समीकरण, समीकरण y से तुलना करने पर, तुलना करने पर करने पर प्यारे बच्चों हमने ये लिख दिया। अब प्यारे बच्चों आप गौर से देखेंगे, ये जो हमारे पास है इधर इस साइड का, ये देखो ये वाला जो वैल्यू है यही वैल्यू इधर भी है, है कि नहीं, यही वैल्यू क्या हमारे पास इधर भी है, है ना। तो हम इससे क्या कर सकते हैं कि अगर तुलना करेंगे तो ये वाला मान से, ये वाला मान से क्या होगा, ये वाला मान कट जाएगा, कटेगा कि नहीं कटेगा। तो हमारे पास बचेगा क्या, हमारे पास बचेगा एक ये वाला मान। तो ये वाला मान हम क्या करेंगे, लिख लेंगे। क्या मान बचा हमारे पास, ए पी बट्टे में पी बी, तो वो हम लिख लेंगे। आइए ए पी बट्टे में पी बी था ना, ए पी बट्टे में पी बी, ए पी बट्टे में पी बी हमने लिख दिया। और इधर क्या बचा प्यारे बच्चों, इसमें बच गया ये ए क्यू बट्टे में क्यू सी, तो ए क्यू बट्टे में क्यू सी, और यही तो हमें सिद्ध करना था। ए पी बट्टे में पी बी, ए पी बट्टे में पी बी और बराबर में ए क्यू बट्टे में क्यू सी, ए क्यू बट्टे में क्यू सी। देख लो यही सिद्ध करना था, यहाँ पे हम लिख दिए थे सिद्ध करना ए पी बट्टे में पी बी बराबर ए क्यू बट्टे में क्यू सी, और हमने क्या किया प्यारे बच्चों, सिद्ध कर दिया। तो ये सिद्ध हो गया, यही हमारे पास क्या हो गया, आंसर हुआ। तो वीडियो पसंद आया प्यारे बच्चों तो लाइक करना एंड दोस्तों को भी शेयर करना। अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय दोस्तों, ओके।